Welcome crypto users, एक नए शानदार वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। मार्केट कभी बढ़ता है कभी घटता है, पता नहीं यार आगे क्या करने वाला है। मार्केट यार बड़ा ही विचित्र तरीके से प्रदर्शन कर रहा है, कभी बढ़ जाता है कभी घट जाता है। हालांकि मैंने कल ही आपको एक अपडेट दे दी थी कि मार्केट नीचे जा सकता है, क्योंकि मार्केट ने बिटकॉइन हो या फिर Shiba inu हो, एक मजबूत सपोर्ट यहाँ पर बनाने का प्रयास किया था और इसके बाद से प्राइस यहाँ से पंप नहीं कर रही थी, पिछले दो दिन हो गए थे और आज तीसरा दिन है, उसके बावजूद मार्केट पंप नहीं हुआ और इसी कारण से प्राइस यहाँ आने के बाद तेज़ी से नीचे की तरफ चली गई है। Shiba inu के केस में भी यही कुछ हुआ है। बिटकॉइन नहीं बढ़ने से, बिटकॉइन का मार्केट सस्टेन करने से शिबा भी यहाँ पर जाने के बाद नीचे की तरफ मूव कर गई है। तो एक्चुअल में चल क्या रहा है, वैसे बेसिकली हो क्या रहा है, देखिए कुछ भी नहीं, सिंपल सी बात है। आज के इस वीडियो में मैं आपको क्लियर कर दूंगा और साथ ही कुछ Shiba inu की लेटेस्ट अपडेट भी है इस वीडियो में, तो उनको मिस मत करना। बड़ी बड़ी अपडेट्स है, ग्लोबल वाइज अपडेट निकाली हमने Shiba inu की, तो डोंट मिस। चैनल पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो लाइक। देखिए सबसे पहले तो आप ये समझिए कि मार्केट में हो क्या रहा है। मार्केट में अभी कुछ भी नहीं हो रहा है, मार्केट केवल देख रहा है। जितने भी इन्वेस्टर है ना, सब Shiba inu सहित पूरे क्रिप्टो मार्केट पर टकटकी लगाए देख रहे हैं। ना कोई एंट्री ले रहा है ना कोई एग्जिट ले रहा है। एग्जिट और एंट्री छोटे छोटे अमाउंट में जो इंटरडे ट्रेडिंग करते हैं, शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर है, वही ले रहे हैं। और यहाँ पर सब लोग केवल मार्केट को देख रहे हैं, मार्केट को समझने का प्रयास कर रहे हैं और ये चलता रहेगा, क्योंकि अभी हाल ही में एक बड़ी न्यूज़ निकल कर आई है जिसमें एक बड़े क्रिप्टो एनालाई एनालिस्ट ने कहा है कि बिटकॉइन अगले दो महीने तक इसी टाइप से मूवमेंट कर सकता है। तो ये भी एक क्रिप्टो एक्सपर्ट ने बोला है। अब ये कितनी सटीक बात होती है तो फ्यूचर ही बताएगा, लेकिन ऐसा भी अनुमान लगाया जा रहा है। जैसा कि मैंने आठ दिन पहले ही कह दिया था कि मार्केट इसी टाइप से दो तीन महीने तक मूव कर सकता है और यही बात बड़े बड़े प्लेयर्स बोल रहे हैं, क्योंकि मार्केट खुद बताता है। तो आपको पैनिक होने की आवश्यकता नहीं है। मार्केट में आपने एंट्री ले ली होगी, नहीं ली है तो ले लो और वेट करो, मस्त तरीके से नींद लो बढ़िया, और मस्त तरीके से देखते रहो मार्केट को। ना पैनिक होना है, ना लालच लाना है, ना डरना है, कुछ नहीं करना है। ऑटोमेटिक मार्केट बढ़ेगा, क्योंकि हाल्विंग हुई है तो हाल्विंग का पूरा पूरा बेनिफिट उठाएगा मार्केट, और आज नहीं तो कल उठाएगा। अट्ठारह महीने का, एक साल का बुल रन पीरियड रहता है, उसमें एक दो महीने निकल भी जाएंगे तो कोई बड़ी भारी बात नहीं है। लंबा टाइम पीरियड है, तो ऐसे में लंबे टाइम तक मार्केट एक ही रेंज में फंसा रहेगा, ये भी होता है, तो पैनिक होने की आवश्यकता नहीं है। अब हम चलते हैं कुछ न्यूज की तरफ जो कि मार्केट में आई है। सबसे पहली न्यूज हम यहाँ पर शिबा बर्निंग को लेकर ले लेते हैं।
जहां पर मैट्रिक्स बताते हैं कि इम्पोर्टेंट शिबा बर्निंग हुई है, जहां पर 81 मिलियन शिबा टोकन को लास्ट 24 आवर्स में डिस्ट्रॉय किया गया है। यहाँ पर एक कमाल की चीज़ ये है कि अभी तक बड़े पैमाने पर यहाँ पर मूविंग हुई है मिलियंस ऑफ टोकन की, जो daily scale part of largest का एक हिस्सा बनता जा रहा है। तो ये एक अच्छी चीज़ है, क्योंकि अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो 4000% का पंप यहाँ पर हुआ है और 1.7 बिलियन शिबा टोकन अप्रैल मंथ में डिस्ट्रॉय किए गए हैं और यहाँ पर फिर से बड़े पैमाने पर वही चीज़ें एग्जीक्यूट होती हुई दिख रही है। दूसरी बड़ी न्यूज़ शिबेरियम को लेकर आई है, जहां पर शिबेरियम डेवलपमेंट एडवांस लेवल पर अपनी स्पीड, स्केलेबिलिटी, ट्रांजिशन फीस और पोटेंशियल के लिए जाना जा रहा है, क्योंकि यहां पर बताया गया है कि शिबेरियम पर बड़ा पोटेंशियल है और शिबेरियम तेज़ी से आगे बढ़ने के लिए तैयार हो रहा है, क्योंकि इसमें काफ़ी सुधार भी अभी वर्तमान में चल रहे हैं, जो आगे मैं बताऊंगा आपको। तो शिबेरियम भी अपना कहीं ना कहीं असर, अपना जो इफ़ेक्ट है वो दिखाने के लिए तैयारी कर रहा है, जो शिबे शिबा को एक नए लेवल पर पहुंचा सकता है। हाल ही में एक न्यूज़ भी निकल कर आई है दोस्तों, जिसमें शिबा की एक जीरो किल करते हुए दिखाई जा रही है। तो दो प्राइस प्रेडिक्शन है, जिसमें चार जीरो के साथ प्राइस को छप्पन तक बढ़ाने का प्रयास है और एक प्राइस प्रेडिक्शन है जिसमें तीन जीरो के साथ प्राइस को वन तक ले जाने का प्रयास है, जो नेक्स्ट वीडियो में मैं डिटेल में आपको समझाऊंगा। इसके बाद अगली न्यूज़ दुबई से निकल कर आई है गाइस। दुबई में एक इवेंट चल रहा था, उसमें शिबा ने पार्टिसिपेट किया है और बड़े थोड़े कीर्तिमान बनाए हैं, यानी कि टोकन 2049 करके एक यहाँ पर इवेंट था, उसमें इसने बेसिकली पार्टिसिपेट किया है। ट्विटर पर इसने जानकारी दी है और काफ़ी सफल रहा है। यूँ कहा जा रहा है कि ये इवेंट काफ़ी सफल रहा है, जिसमें शिबा को काफ़ी वाहवाही मिली है और बेसिकली हाइलाइट्स कुछ किए हैं इस दुबई इवेंट में पार्टिसिपेट जो किया है, जिसमें जैसे crypto polo cup competition against bitcoin dot com, इसके अगेंस्ट एक ये चल रहा है। इसके अलावा networking with other industry leader, इसके ऊपर भी चर्चा हुई वहाँ पर। कम्युनिटी इंगेजमेंट एंड इसके ऊपर भी वहाँ पर चर्चा हुई। तो कई काफ़ी चर्चा हुई दुबई इवेंट में। तो बेसिकली यहाँ पर एक मैसेज देने का प्रयास है कि मार्केट में Shiba Inu रेगुलर बेस पर कुछ न कुछ एक्टिविटी कर जरूर रहा है। नेक्स्ट न्यूज की तरफ बढ़ते हैं, वो है एक्सपर्ट की तरफ से कहा गया है कि Shiba Inu बेसिकली कमिंग कर रहा है और जितने भी बड़े एक्सपर्ट हैं वो कहीं ना कहीं होल्डिंग ले रहे हैं Shiba Inu में। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो तेज़ी से यहाँ पर Shiba Inu में होल्डिंग ली जा रही है। भले ही मार्केट अभी एक तरीके से सिचुएट चल चल रहा है, कोई ना ज़्यादा बढ़त ना कमी, लेकिन फिर भी मार्केट के नीचे नहीं गिरने के रीज़न की वजह से बड़े प्लेयर्स यहाँ पर एंट्री ले रहे हैं, जो एक बड़े चीज़ को दिखाता है, क्योंकि अगर बड़े प्लेयर्स या व्हील्स कह दो वो यहाँ पर दिलचस्पी ले रहे हैं Shiba inu में, तो वो बहुत बड़ी बात है। और यहाँ पर वही चीज़ बताने का प्रयास किया है, एक इंडस्ट्री पंडित है, उन्होंने यहाँ पर स्पष्ट तौर पर इस बात को यहाँ पर बोला है और कहा है कि यार Shiba inu जल्दी ही कमबैक भी कर सकता है, क्योंकि Shiba inu में काफ़ी पोटेंशियल है जिसका पूरा पूरा बेनिफिट वो मार्केट को उठाने में प्रयास करेगा और इसीलिए एक्सपर्ट यहाँ पर एंट्री ले रहे हैं। नेक्स्ट न्यूज़ यहाँ पर धमाकेदार है, जिसमें ये बड़े ही विचित्र चीज़ें हो रही है, जहाँ पर बहुत सारे ऐसे यूज़र बैंक में कैश जमा करने के बजाय Shiba inu की होल्डिंग ले रहे हैं और इसमें वो ज़्यादा फ़ायदा देख रहे हैं अपना। तो ये भी एक बड़ी खबर निकल कर आई है। बहुत सारे ऐसे शिबा मतलब होल्डर्स है जो Shiba inu को ख़रीदना पसंद कर रहे हैं बजाय बैंक में पैसा रखने के बजाय, भले ही वो रिस्क है वो, लेकिन उसके बावजूद यार शिबा में एंट्री लेने की तैयारी कर रहे हैं। और ये दिखाता है कि Shiba inu में कहीं ना कहीं काफ़ी पोटेंशियल है और वर्ल्ड वाइड कहीं ना कहीं शिबा को पसंद किया जा रहा है और वो इस मौके को भुनाना नहीं चाह भुनाना चाह रहे हैं, क्योंकि हाल्विंग चार साल के बाद हुई है और हाल्विंग में जिस टाइप से मार्केट पॉजिटिव सिग्नल दे रहा है, btc को भी एक लाख डॉलर जाने का हर एक्सपर्ट ओपिनियन लगा रहा है और आने देर या सवेरे जब भी मानो btc तो एक लाख डॉलर जाएगा। तो ऐसे में हम कह सकते हैं कि इतना बड़ा पंप जब आएगा btc में चालीस हज़ार डॉलर के आसपास का, तो Shiba inu जैसे कॉइन और मीम टोकन और अल्ट कॉइन इनमें बड़ी सीज़न स्टार्ट होगी। और इसी का बेनिफिट है कि यूज़र यहाँ पर सीधे बैंक में पैसा रखने के बजाय शिबा में इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं ताकि उनका पोर्टफोलियो ज़्यादा बड़ा बने। क्योंकि अगर आप देखते हैं कि इंडिया में ही देख लो, बैंक में अगर आप सेविंग अकाउंट में पैसा रखते हैं तो मात्र तीन परसेंट इंटरेस्ट मिलता है। अगर विदेशों की भी बात करें तो वहाँ तो और शायद मेरे हिसाब से कम होगा। इंडिया में तो फिर भी अभी बैंक के ज़्यादा रिटर्न दे रही है, परसेंटेज दे रही है, ब्याज दे रही है। तो यही कारण है कि यार जब बात करते हैं शिबा वर्सेस बैंक, तो बैंक तो शिबा के सामने कुछ टिकती ही नहीं है और इसी कारण से लोग शिबा में ज़्यादा इन्वेस्ट कर रहे हैं बजाय बैंक में रखने के। और इसी टाइप की एक और न्यूज़ यहाँ पर निकल कर आई थी जिसमें बैंक वाली ही न्यूज़ थी, शायद यही थी। तो यही कारण है कि यार आने वाले समय में देखिए मार्केट जितनी भी न्यूज़ अगर आप देखोगे तो सब पॉजिटिव इम्पैक्ट वाली है, नेगेटिव न्यूज़ मार्केट में आ ही नहीं रही है और कुछ अच्छी अच्छी घटनाएं ही हो रही है। ये कहीं ना कहीं मार्केट को दिखा रही है, संकेत भी दे रही है कि मार्केट कभी ना कभी ऊपर ज़रूर जाएगा, भले ही थोड़ा लंबा इंतज़ार करना पड़ सके, लेकिन रिकवरी मोड है मार्केट का और एक अच्छे तरीके से मार्केट रिकवरी दिखाएगा। केवल कुछ महीने की बात है कि बिटकॉइन जैसे नहीं बढ़ रहा है, मार्केट ने फिर सस्टेन करना स्टार्ट कर दिया। कुछ लोगों ने यहाँ पर बाइंग की थी, फिर मार्केट सस्टेन कर करवा दिया। तो ये तो केवल एक ये है कि मार्केट में कोई ज़्यादा अभी दिलचस्पी ले नहीं रहा है, मार्केट को समझ रहा है, क्योंकि बाकायदा ट्रेंड लाइन को फॉलो करता जा रहा है, यही कुछ हो रहा है। तो मार्केट को देखो, होल्ड इज़ गोल्ड सबसे बेटर है और कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं है, पैनिक होने की आवश्यकता नहीं है, बस मार्केट की न्यूज़ से अवगत रहो कब क्या हो जाए इसको। जैसे अभी पॉजिटिव चल रही है सब न्यूज़, लेकिन पता नहीं है कब नेगेटिव न्यूज़ आ जाए मार्केट में, है ना। सब कुछ <laughs> देखना ज़रूरी है। तो आई होप वीडियो एंजॉय किया होगा। चैनल पसंद आया तो सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन को हिट कर देना। और शिबा के बारे में आप क्या सोचते हैं कमेंट्स में ज़रूर ओपिनियन लिखिए। नमस्कार।